Chhattisgarh में चुनावी जंग शुरू हो चुकी है और हर एक पार्टी अपनी अपनी जीत के लिए पूरी जोर शोर से कोशिश कर रही है। bjp के नेता रमण सिंह, जो कि अभी Chhattisgarh के मुख्यमंत्री हैं, वो लगातार यहां पर जीतते आ रहे हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं रमण सिंह जी के अब तक के कार्यकाल के बारे में। रमण सिंह ने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत भारतीय जनसंघ के युवा सदस्य के तौर पर की थी। रमण सिंह 1990 और उन्नीस सौ तिरानवे में मध्य प्रदेश विधानसभा के सदस्य रहे। उसके बाद सन 1999 में वे लोकसभा के सदस्य चुने गए। वर्ष 1999 में हुए राजनांदगांव Chhattisgarh में लोकसभा चुनाव में उन्हें जीत मिलने के बाद उनके राजनीतिक करियर को एक नया आयाम मिल गया। तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्हें अपनी सरकार में वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री बनाया। 2003 में जब Chhattisgarh राज्य का पहला चुनाव होना निश्चित हुआ तो भारतीय जनता पार्टी में ऐसे व्यक्ति की तलाश हुई जो चुनावों से पूर्व के निर्णायक महीनों में पार्टी संगठन को गतिशील कर सके। संगठन क्षमता और सबको साथ लेकर चलने की दक्षता में संपन्न डॉक्टर रमण सिंह को ये दायित्व सौंपा गया। पहली बार भाजपा को Chhattisgarh के विधानसभा चुनावों में बड़ी सफलता मिली। 1 दिसंबर 2003 को Chhattisgarh के इतिहास में भाजपा के विजय दिवस के रूप में दर्ज किया गया। डॉक्टर रमण सिंह Chhattisgarh के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री बने, जिसके बाद से वे अभी तक इस पद पर काबिज हैं। अब देखना होगा क्या इस बार भी वो Chhattisgarh में अपनी सरकार बनाने में कामयाब होते हैं या फिर नहीं। अगर ऐसा होता है तो उनके राजनीतिक जीवन की ये सबसे बड़ी उपलब्धि होगी। और अगर हम विधानसभा चुनावों की बात करें तो पांच राज्यों में अभी विधानसभा चुनाव होने बाकी हैं। तो अभी Chhattisgarh को लेकर बहुत ही ज्यादा मामला गर्म है। congress और bjp दोनों ही लगे हुए हैं कि जनता को लुभाया जाए और उनसे वोट अर्जित किए जाए। पंद्रह सालों से यहाँ पर पहले से ही bjp की सरकार है, तो इसको देखना बहुत ही ज्यादा दिलचस्प होने वाला है कि वहां की जनता क्या सत्ता परिवर्तन चाहती है। अगर सत्ता परिवर्तन चाहती है तो हो सकता है bjp की वहां पर हार हो जाए, लेकिन ऐसा बहुत ज्यादा मुश्किल होता नजर आ रहा है क्योंकि जो रमण सिंह है या फिर अमित शाह हैं या फिर मोदी हैं, ये लगे हुए हैं कि जनता पर अपना विश्वास बनाए रखने पर, और वहां की जनता इस सरकार पर बहुत ज्यादा भरोसा करती है, तभी वहां पर पंद्रह वर्षों से इनका राज रहा है। वहां की जनता इनके काम से, इनका जो भी कार्यकाल अब तक रहा है उससे बहुत ज्यादा खुश है, क्योंकि चुनाव में कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि इस बार bjp ना आए सत्ता में, क्या पता congress को मौका दिया जाए, लेकिन अभी कुछ भी कहना सही नहीं होगा। तो हम जल्द ही लौटेंगे आ, इससे जुड़ी ताजा जानकारियों के साथ। Thank you so much keep watching Todez for more videos. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ प्ले स्टोर पे जरूर जाएं और Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें।